वेल्कम टु एमिनेंट गाइड इस लेक्षर में हम डिग्री आफ हैलोजन पढ़ने जा रहे हैं जिस तरीकी से डिग्री आफ हैलोजन होता है उसी तरीकी से डिग्री आफ हैलोजन होता है इसका क्या मतलब कि कारवन का डिग्री ही हैलोजन का डिग्री हो जाता है जो degree carbon का होगा वही degree halogen का हो जागा तो सबसे basic example अपने एक लेते हैं उससे अपन समझने की कोशिस करते हैं इस case में BR का degree क्या है तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है जो traditional method है जो मेरा method है मैं ऐसे करता हूँ आपको भी ऐसे करना चाहिए तो हम क्या करते हैं कि की पहले डिफाइन करते हैं तो इस carbon का degree 1 degree एक करवन से जुँआ हुआ है तो 1 degree हो गया तो इस carbon का जो degree है वही इस BR को पैसे degree हो जाएगा मतलब मैंने बताया कि जो carbon का degree होता है वह carbon का degree क्या है और जो carbon का degree होगा तो वही हैलोजन का डिग्री हो जाएगा, वही आयोडिन का डिग्री हो जाएगा, तो कारवन का डिग्री के लिए अपन, पहले तो कारवन जो भी इससे जुरुए हुए हैं, उसको हाइलाइट कर दें, तो हाँ, वन टू, टू कारवन जुरुए हैं, टू डिग्री कारवन, तो two degree halogen, लिख देंगे, two degree halogen, इसी तरी की से बने पास एक और concept है, degree of alcohol, पहले तुम्हें एक बात बता दू, की alcohol क्या होता है, तो कोई भी compound, इस तरह का कोई compound, जिसमें की OH जुरा हुआ हो, OH जुरा हुआ है, तो ऐसे compound को अपन अल्कोहल कहते हैं, यह सब चीज़ अपना आयूपे सी नोविन प्लेचर में, डीटेल में पढ़ते हैं, इस मेंज की OH जु लगा हुआ है, इसका degree क्या है, तो यह भी halogen और hydrogen की तरह होता है, जो इस carbon का degree होगा, वही alcohol का degree हो जाएगा, सें हुआ हुआ है, वह one degree alcohol है, एक और example ले लूँ कुछ, इस case में क्या हो जाएगा, तो इस case में फिर से आपन काउट करेंगे, कितने carbon है, मैं carbon को highlight कर लूँ, तो यह वाला carbon, दो carbon समझ रहा हुआ है, मतलब यह two degree carbon है, तो यह alcohol भी two degree alcohol हो जाएगा, तो इसी तरीके से अपने पा इस के लिए एक topic लिखनो, degree of, amine का क्या degree होगा, कैसे अपन degree पता करते है, amine का, amine का degree पता करने के लिए हमारे पास अलग तरीका होता है, मैं तुम्हें यह बता दूँ कि, यह वाला चीज amine का जाता है, और किसी भी compound में अगर इस तरह का system लगा हो, तो हम उसे amine containing system ऐसे क करके कर सकते हैं, तो जैसे अगर मैं एक example लोओ, इस case में यह जो amine है, यह कितने degree का amine है, तो मैं यह बताना चाहूँगा, इसके लिए हम क्या करते हैं, कि amine group से कितना carbon जुड़ा हुआ है, उसको हम count करते हैं, तो इस group से कितना carbon जुड़ा हुआ है, तो 2 carbon, तो यह 2 degree amine हो से कितना carbon जुड़ा हुआ हुआ, यह पहले हम count करेंगे, 1, 2 and 3, तो यह 3 degree amine, एक और चीज़ अभी बतादू, लास्ट में अभी तक मैंने इस बात का चर्चा नहीं किया था, 1 degree, कोई भी चीज़, जो 1 degree है, उसको हम लोग आते हैं, प्राइमरी, जो 2nd degree है, उसको हम लोग काते हैं, tertiary, तो और जो 4th degree है, उसको हम लोग काते है, quadernally, इस lecture में हम इतना ही देखेंगे, next lecture में मैं बताऊंगा, classification of organic compounds, इस lecture करी, thank you, see you in the next, don't forget to subscribe, and share with your friends.